So guys Xiaomi 11i Hypercharge या 11i बोल लीजिए, दोनों में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, बैटरी का फर्क है, बाकी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट सेम आपको देखने को मिल जाती है। तो ये फ़ोन ने जितना हाइप यहाँ पर क्रिएट किया, क्या ये हाइप उतना वर्थ है कि नहीं है, आज जो है आपको अच्छा खासा रिव्यू देने वाले हैं। 30-40 दिन हो गए ऑलमोस्ट इस फोन को यूज करते हुए। बहुत सारी चीजें हैं ऐसी जो आपको जाननी पड़ेगी इस फोन को लेने से पहले, अगर आप लेने का सोच रहे हैं, या ऐसी चीजें हैं जिनके लिए आपको इस फोन को लेना चाहिए। सभी को जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। और इस वीडियो के कोई भी पात्र काल्पनिक नहीं है, यहाँ पर जो चीजें बताई जा रही हैं वो उनका हमारे जीवन से डायरेक्ट लेन देन है। थोड़ा सा जुकाम हमें हो रखा है तो उस चीज के लिए थोड़ा सा बेयर कीजिएगा। सबसे पहला पॉइंट आता है यहाँ पर बॉडी डिजाइन एंड फील के बारे में। सो, इसका डिजाइन जो है मुझे प्रैक्टिकली काफी अच्छा लगा। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा डिजाइन आता है। बैक साइड में आपको यहाँ पर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसमें एक जो है कैमरा फालतू में डिजाइन देने के लिए दे दिया है। एंड यहाँ पर कलर जो है आप देख सकते हैं ये ग्रीन टाइप का कलर है, ये मैंने ऑर्डर किया है, काफी सही कलर लगा मुझे। एंड इसके जो यहाँ पर कॉर्नर्स हैं आप देख सकते हैं पूरा फ्लैट टाइप में यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। एंड वहीं पे बात करें इसकी विड्थ जो है डेफिनेटली आपको थोड़ी सी बड़ी लगेगी, आईफोन की याद दिलाएगी। Xiaomi वाले आईफोन को यहाँ पर कैसे छोड़ देंगे, सारी चीजें कॉपी करते हैं तो ये कॉपी करना भी बन जाता है। बट वहीं पे बात करें फोन थोड़ा सा यहाँ पर हैवी साइड में आ जाता है, बहुत ज्यादा हैवी नहीं है, आप यूज टू हो जाएंगे। किसी भी फोन को कुछ टाइम तो यूज करें उसके बाद यूज टू हो ही जाते हैं। बैक में आपको ग्लास देखने को मिल जाता है एंड पूरा मैट फिनिशिंग के साथ आता है, तो यहाँ पर कोई भी फिंगरप्रिंट वगैरह रजिस्टर नहीं होता है। आप देख सकते हैं कितने भी हाथ लगा लो आपकी चमक जो है बरकरार रहेगी यहाँ पर। एंड कैमरा का जो यहाँ पर बम्प आउट निकल के आता है ये काफी ज्यादा बाहर को निकल के आता है, जिसकी वजह से एक दिक्कत आती है, इस कोने से नहीं आएगी, इस कोने से नहीं आएगी, ओनली ओनली इस कोने से आएगी, तो काफी ज्यादा वॉबल हो जाता है कैमरा के बम्प की वजह से। एंड आपको यहाँ पर हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिल जाता है, मतलब आप यहाँ पर एक सिम, एक माइक्रो एसडी कार्ड या दो सिम लगा के इसे यूज कर सकते हैं। तो मेमोरी को एक्सपेंड भी करना चाहें तो डेफिनेटली कर सकते हैं, एक अच्छी बात है। उसके बाद एक और अच्छी बात है, यहाँ पर एक ऐसा गड्ढा मिलता है जो आजकल के फोन में आना बंद हो चुका है। सो हेडफोन जैक का गड्ढा मिल जाता है, ये गड्ढे के लिए हम किसी भी हद तक जा सकते हैं।
ए हे, रहा नहीं जा रहा, तड़प ही ऐसी है ना।
उसके बाद ऊपर में आपको स्पीकर ग्रिल देखने को मिलती है, नीचे में भी स्पीकर ग्रिल देखने को मिलती है। ईयर पीस में यहाँ पर स्पीकर नहीं है, जो अगेन एक अच्छी बात है। बाकी आपको यहाँ पर एक इंफ्रारेड सेंसर भी देखने को मिल जाता है। So overall build quality and design के मामले में फोन मुझे काफी धांसू लगा है, कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई नहीं बोलेगा भैया ये दस हजार या पंद्रह हजार का फोन है। एक अच्छा खासा लुकिंग फोन डेफिनेटली ये बन जाता है इस डिजाइन के साथ। नाउ अभी जो है अगला पॉइंट आता है डिस्प्ले एंड साउंड क्वालिटी। ये चीज आज के टाइम पे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि चाहे यहां पर हम कंटेंट व्यूइंग करेंगे या कुछ भी करें, साउंड और डिस्प्ले का कॉम्बिनेशन अच्छा खासा होना चाहिए। एंड इस फोन में आपको अच्छी खासी डिस्प्ले मिल जाती है। आपको यहां पर 6.67 इंच की full H D plus AMOLED H D R ten plus display मिल जाती है, जिसमें आपको फ्रंट में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। एंड यहीं पे बात करें इसके बेजल्स की, तो डेफिनेटली आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी पतले बेजल्स हैं, दिखने में फोन काफी यहाँ पर जो है अच्छा लगता है। बेजल्स ना के बराबर आपको देखने को मिलते हैं। एंड यहाँ पर जो है आपको पंच होल डिस्प्ले मिल जाती है। उसी के साथ यहाँ पर जो डिस्प्ले आती है ये आपको 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आ जाती है। 360 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिलता है। मतलब टच सैम्पलिंग रेट मतलब कि आप जब टच करते हैं तो कितनी देर में वहां पर रिस्पॉन्स टाइम आता है। ये गेमिंग के टाइम पे डेफिनेटली यहां पर काम आता है। सो यहां पर डिस्प्ले ओवरऑल मुझे काफी शार्प लगी, काफी क्रिस्प डिस्प्ले है एंड कलर प्रोडक्शन भी काफी अच्छा खासा आपको इस डिस्प्ले के साथ मिल जाता है। एंड वहीं पे बात करें आउटडोर विजिबिलिटी की, तो यहां पर पीक ब्राइटनेस अप टू 1200 निट्स तक जा सकती है। सो धूप में अच्छा खासा विजिबल रहता है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली अगर आप अपने फोन को बाहर बहुत ज्यादा यूज करते हैं। उसी के साथ आपको यहाँ पर वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट देखने को मिलता है, जिसका मतलब ये है कि आप अमेजॉन प्राइम वगैरह में या नेटफ्लिक्स वगैरह में फुल एच डी कंटेंट बेधड़क होके देख पाएंगे। इवन यूट्यूब में भी आप एच डी आर कंटेंट यहाँ पर व्यू कर पाएंगे। बट कुछ दिक्कतें हैं डिस्प्ले में जो मैंने यहाँ पर ऑब्जर्व की, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर किसी किसी सिनारियो में ये ओवर शार्पन कर देता है जब आप कोई एच डी आर वीडियो चलाते हैं। ये एच डी आर के केस में ही होता है। सो ओवर शार्पन कर, करने से थोड़ा सा यहाँ पर जो है क्वालिटी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं होती है, वो थोड़ा आर्टिफिशियल टाइप का लगने लगता है। जैसे कि आप सब देख सकते हैं नीचे जी टी नियो 2 है, ऊपर ये है, एंड यहां पर जो है डेफिनेटली थोड़ा बहुत फर्क आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा डिस्प्ले में यहां पर कोई दिक्कत नहीं है, ये कभी कभार जो है थोड़ा बहुत जिटरीनेस आ जाता है, बट अगर इसे आप यहां पर परफॉर्मेंस मोड में यूज करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगा। अब अगर बात करें साउंड की, तो भैया यहां पर साउंड बहुत प्यारा इसमें देखने को मिल जाता है। जितनी अच्छी डिस्प्ले है उतना अच्छा साउंड मिलता है। साउंड से आउटपुट अभी तक का मेरे को काफी ज्यादा लाउड लगा है। इवन आपको डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो आप साउंड का सैंपल खुद ही सुन लीजिए। सो यहाँ पर साउंड ऐसा नहीं है कि बस लाउड है, क्वालिटी साउंड आपको डेफिनेटली मिल जाती है इसमें डॉल्बी एटमॉस के साथ। So overall display and sound के पर्सपेक्टिव से ये फोन ओपी है। इस प्राइस रेंज में आपको सारी चीजें मिल जाती है। Xiaomi 11 Lite NE 5G में भी जो ड्रॉबैक लगा था 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, वो सारी कमियां यहां पर पूरी हो जाती है। नाउ अगला पॉइंट आ जाता है नेटवर्क कनेक्टिविटी एंड सेंसर्स। तो यहां पर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है क्योंकि काफी ज्यादा जो चीजें हम नेट से कनेक्ट होकर करते हैं। सो आपको यहां पर आने वाले टाइम में 5G जब भी आएगा भैया 8 5G के बैंड आपको देखने को मिल जाते हैं। उसके बारे में बात करने का मतलब नहीं, नहीं क्योंकि 5G अभी आया नहीं है। 4G में आपको कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट देखने को मिलता है। ओवरऑल यहाँ पर कनेक्टिविटी में कोई शिकायत नहीं है, सारी चीजें अप टू द मार्क है। जैसे वाईफाई 6 मिल जाता है, ब्लूटूथ का लेटेस्ट वर्जन 5.2 आपको इसमें देखने को मिलता है।
हेलो हेलो, हमें थ्री दबाना ही नहीं है, हमें टू दबाना है। गुजराती नहीं आई छे,
ಮುಂದುವರಿಯಲು
पुंडवरियचे नहीं आई छे। सो बात करें अगर यहाँ पर कॉल रिसेप्शन क्वालिटी की, तो ये भी आपको काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। सारी वॉइस यहाँ पर अच्छे से आती है। अगर आपको वॉइस ब्रेक होके आ रही है तो मैं आपको बोलूँगा वाईफाई कॉलिंग को ऑफ कर दीजिए, उसके बाद आपको अच्छी खासी साउंड मिलेगी। बट यहाँ पर एक दिक्कत है, यहाँ पर जो है प्रॉक्सिमिटी सेंसर मिसिंग है। Xiaomi के फ़ोन में पता नहीं क्यों ये लोग प्रॉक्सिमिटी सेंसर नहीं डाल रहे हैं, एक्सेलरोमीटर का यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर जब आप ऐसे बंद होता है ये कहीं कहीं सिनारियों में फेल हो जाता है। देखिए अब मैंने कान से हटा रखा है, कॉल चल रहा है लेकिन ये स्क्रीन ऑफ है, थोड़ा सा हिलाया तब जाके इसको होश आया। सो देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन अभी भी ऑफ है। तो यहाँ पर सेंसर का होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि किसी किसी सिनारियो में यहाँ पर प्रॉक्सिमिटी सेंसर का काम तो भैया प्रॉक्सिमिटी सेंसर ही करेगा। सो डेफिनेटली प्रॉक्सिमिटी सेंसर की कमी हमें दिल और धड़कनों से बिल्कुल महसूस होती है। उसके बाद आपको गूगल का डायलर एंड गूगल का मैसेज आप देखने को मिल जाता है। सो कॉल रिकॉर्डिंग का जो मैसेज आता है वो मैसेज अभी भी आएगा। सो सामने वाला सतर्क हो जाएगा, सावधान हो जाएगा और वही बोलेगा जो उसने नहीं बोलने का सोचा था या बोलने का सोचा था। अगर यहाँ पर बात करें हैप्टिक्स की तो गाइस मैं बोलना चाहूंगा यहाँ पर one of the best haptics आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। फोर डी मोटर या फाइव डी मोटर या जॉन सी भी मोटर यूज किए, काफी अच्छा खासा यहाँ पर आपको हैप्टिक्स देखने को मिलता है। उसी के साथ आपको यहाँ पर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है जो बहुत ही तेजी से यहाँ पर काम करता है। I was expecting यहाँ पर डिस्प्ले में देते तो बेटर रहता क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले वगैरह भी यूज किए। सो जितनी तेजी से यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर खुल जाता है उतनी तेजी से आपकी यहाँ पर स्पीड होनी चाहिए। नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा के ग्रे कर दीजिए, बाजू में घंटी है उसको भी दबा दीजिए ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस आप फ्यूचर में मिस ना कर सके। नाउ ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि यहाँ पर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस अच्छा होना चाहिए फोन में, तभी फोन को लेने का मतलब है। तो सॉफ्टवेयर यूआई के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पर MIUI का इनहैंस्ड वर्जन 12.5 इसमें आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिल जाता है, जो एंड्रॉइड 12 पे नहीं एंड्रॉइड 11 पे यहाँ पर रनिंग है। सो यहाँ पर अभी Xiaomi वालों ने नहीं बताया कि कितने एंड्रॉइड के अपडेट देंगे। होपफुली दो या तीन ये लोग अपडेट देने चाहिए एंड सिक्योरिटी पैच एटलीस्ट यहाँ पर तीन साल का देना चाहिए। अभी जनवरी का यहाँ पर सिक्योरिटी पैच हमें लेटेस्ट अपडेट में मिल चुका है। सो MIUI 12.5 enhanced version के साथ यहाँ पर काफ़ी चीज़ें चेंज हुई है। पहले Xiaomi जो है बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता था, बट अभी जो है काफ़ी अच्छा ये परफॉर्म कर रहा है। एंड यहाँ पर MediaTek के प्रोसेसर के साथ MIUI काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। यहाँ पर इस चीज़ को दिखाने के लिए हमने भैया यहाँ पर एक 60 मिनट्स का CPU throttle test किया था। आप देख सकते हैं परफॉर्मेंस टस से मस रही है, कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं आ रही है, तो आपको एक अंदाज़ा मिल जाएगा। बट कभी कभार जो है यहाँ पर सिस्टम में जिटरीनेस आ जाती है। सो MIUI वालों को यहाँ पर और थोड़ा काम करना पड़ेगा, अदरवाइज यहाँ पर फुल लोडेड आपको कस्टमाइजेशन एंड ऑल जो आपको MIUI के डिवाइस में देखने को मिलते हैं वही सारे यहाँ भी आपको देखने को मिल जाते हैं एंड सारी चीज़ें यहाँ पर बहुत अच्छे से वर्क कर रही है।
एंड जो लोग यहाँ पर कस्टम रोम चाहते हैं अपने Xiaomi फ़ोन लेने के लिए, पीछे बहुत सारे लोगों का कारण रहता है कस्टम रोम। तो MediaTek के साथ यहाँ पर पहले Poco F3 GT हुआ था लॉन्च, उसमें कुछ कस्टम रोम आई है, बहुत ज़्यादा कस्टम रोम का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। एंड सेम केस इसमें भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा सपोर्ट आप नहीं एक्सपेक्ट कीजिए क्योंकि MediaTek के साथ थोड़ा सा कस्टम रोम का रिलेशन अच्छा खासा नहीं है कुछ डिवाइस को छोड़ के। ना ये सारी चीज़ें तो कवर हो गई, अब आती है कुछ मेन चीज़ें, जैसे पहले आता है कैमरा परफॉर्मेंस कैसा है। तो यहाँ पर इस पॉइंट में थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। कैमरा सेंसर्स वगैरह काफ़ी अच्छे यूज़ किए गए हैं यहाँ पर, बट कैमरा को उस हिसाब से यहाँ पर हमें परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलता है। मैंने यहाँ पर डिटेल्ड कैमरा की एक रिव्यू वीडियो बनाई है, उसमें कंपेयर किया है और डिवाइसेस के साथ। आप उस वीडियो को यहाँ पर आई बटन जाके देखिए, आपको एक अच्छा खासा आइडिया मिल जाएगा। बट मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ, ये बहुत सारे सिनारियो में जहाँ पर इसका प्राइमरी कैमरा यूज होता है, यहाँ पर अल्ट्रा वाइड या मैक्रो यूज होता है, तीनों में ही ये बहुत ज़्यादा डार्क फोटो निकालता है एंड बहुत सारे सिनारियो में इसकी फोटो अनस्टेबल आती है। कहीं पे कलर प्रोडक्शन अच्छा नहीं है, कहीं पे सैचुरेशन लेवल बहुत ज़्यादा हो जाता है, कहीं पे सैचुरेशन लेवल कम हो जाता है। सो ओवरऑल कैमरा में मैं चाहता हूं कि Xiaomi वाले यहाँ पर इंप्रूव करें, तभी जो है कैमरा के पर्सपेक्टिव से ये फ़ोन अच्छा बनेगा। अभी के प्रेजेंट सिनारियो में बोलूँगा कैमरा का अगर आप मन में सोच रहे हैं लेके कि आपको ये फ़ोन चाहिए कैमरा के लिए, तो मैं डेफिनेटली रिकमेंड नहीं करूँगा। इवन एक और चीज़ है, वीडियो में आपको EIS भी देखने को नहीं मिलता है, सो काफ़ी शेकी वीडियो आपको मिलने वाली है। बट जहां पर इतनी सारी खामियां हैं, एक खूबी ये मिल जाती है कि फ्रंट कैमरा इसका लकीली काफ़ी अच्छा यहाँ पर वर्क करता है। काफ़ी नेचुरल कलर्स, काफ़ी stable photos and overall front camera से सारी चीज़ें यहाँ पर अप टू द मार्क निकल के आती है। सो कैमरा में कैपेबिलिटी है, बट सॉफ्टवेयर की वजह से शायद यहाँ पर दिक्कत हो रही है, जिसे आने वाले टाइम में Xiaomi को डेफिनेटली यहाँ पर एक मेजर कंसर्न की तरह लेना चाहिए, क्योंकि इतने पैसे खर्च करके कैमरा भी हम एक अच्छा खासा एक्सपेक्ट करते हैं, उससे डिसेंट अमाउंट फोटो आनी चाहिए। एंड बाकी डाउट के लिए आप उस वीडियो को देख लीजिए, आपके सारे डाउट यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। ना दूसरी चीज आती है परफॉर्मेंस एंड गेमिंग। तो यहाँ पर आपको MediaTek का Dimensity 920 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो लेटेस्ट 5G प्रोसेसर है यहाँ पर, एंड इसकी परफॉर्मेंस काफी अच्छी है। आप इसको कंपेरेबल बोल सकते हैं स्नैपड्रैगन 778G के ऑलमोस्ट अराउंड का ही आपको ये परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। सो यहाँ पर मैंने गेमिंग करके देखा, मल्टीटास्किंग करके देखा, कहीं पे भी जो है ये लैग नहीं हो रहा या ऐसा लग रहा था कि बहुत ज्यादा यहाँ पर दिक्कत दे रहा हो, ऐसी सिचुएशन बिल्कुल नहीं आई। सो परफॉर्मेंस के मामले में ये फोन अच्छा है एंड उसके साथ MIUI में भी परफॉर्मेंस का अच्छा खासा ऑप्टिमाइजेशन है। एंड ऐसे ही सारे बेंचमार्किंग टेस्ट एंड इवन इसे मैंने 778G के साथ फुल टू रॉ कंपैरिजन किया। आप उस वीडियो के यहाँ पर आई बटन जाके देखिए, आपको आइडिया मिल जाएगा। सो ओवरऑल परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप एक परफॉर्मेंस में मॉडरेट फोन एक्सपेक्ट करते हैं तो डेफिनेटली आपकी सारी एक्सपेक्टेशन ये फुलफिल कर देगा।
अभी आते हैं लास्ट पॉइंट पे, जो है इसका MSP Xiaomi 11i Hypercharge। जो 11i और Xiaomi को हटा दे तो हाइपरचार्ज बचता है। सो हाइपरचार्ज डेफिनेटली यहाँ पर वर्क करता है, बट 15 मिनट में ये फुल चार्ज नहीं करता। मैंने फोन को फुल डेड किया, 20, 21, 22, 23 मिनट तक ये ले लेता है फुल चार्ज होने में, डेड फोन से 100% पहुंचने में। तो यहाँ पर कंपनी वाले अलग-अलग एनवायरनमेंट में करते हैं, या मे बी 1% से करते हैं, 2% से करते हैं, तो फुल डेड से यहाँ पर 100 होने में 23 मिनट लग जाते हैं। एंड बैटरी बैकअप के बारे में बात करें तो वो भी आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। कोई भी मेजर यहाँ पर मैंने बैटरी ड्रेनिंग ऐसी फेस नहीं की है। सो अगर आप हैवी यूसेज करते हैं तो आपको 5 घंटे का या 4 से 5 घंटे के बीच में स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिल जाएगा। मॉडरेट यूसेज में 6 घंटे तक जा सकता है एंड लाइट यूसेज में ये 7 आवर्स तक जा सकता है। सो गाइस, हमने यहाँ पर सारी चीजें क्लियर कर दी। अगर स्टिल आपके मन में कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, या इंस्टाग्राम पे हमसे जुड़ जाइए, टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, सारे डाउट वहां पर क्लियर कर देंगे। तो अब आते हैं कंक्लूजन के बारे में। तो यहां पर आपको इस फोन को लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। अगर आपको ऐसा फोन चाहिए जिसमें आपको बैटरी का जो है चार्जिंग स्पीड बिल्कुल सुपरसोनिक मिले, उसके बाद परफॉर्मेंस आपको अच्छा खासा मिले, एक अच्छा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस मिले, अच्छी डिस्प्ले मिले, अच्छा साउंड मिले, बट अच्छा कैमरा अभी इस टाइम पे आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, तो मैं बोलूँगा आप इस फ़ोन के साथ जा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको यहाँ पर। सिर्फ और सिर्फ कैमरा के पर्सपेक्टिव से मैं थोड़ा सा यहाँ पर जो है डगमगा जाता हूँ इस फ़ोन को लेने के लिए, अदरवाइज बाकी सारी चीज़ें ठीक है। अगर कैमरा को यहाँ पर आगे आने वाले टाइम में सॉफ्टवेयर से इंप्रूव करते हैं, क्योंकि करना चाहिए, कैपेबिलिटी है कैमरा में, बट यहाँ पर ये अभी रोडी नहीं बन सकता क्योंकि यहाँ पर सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन कैमरा के साथ अच्छा नहीं है। आगे आने वाले टाइम में ठीक करेंगे तो डेफिनेटली ये फ़ोन टोटल धमाल हो सकता है। सो, बाकी आपकी इच्छा है, आपको कैसा लगा ये फोन नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। अगर 25-26 हजार का बजट है तो डेफिनेटली इस फोन को आप कंसीडर कर सकते हैं। So as I hope so video helpful रही होगी। वीडियो हेल्पफुल रही तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों शेयर कीजिए। मिलते हैं ऐसे किसी न्यू इंटरेस्टिंग धांसू वीडियो के साथ। टिल then जय Hind, take care and stay fit.